नमस्कार, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि राहु क्या है, राहु के अशुभ प्रभाव से कौन-कौन सी समस्याएं पैदा होती हैं और राहु दोष से मुक्ति के उपायों के बारे में। राहु एक छाया ग्रह है। राहु की युति किसी भी ग्रह के साथ ठीक नहीं मानी जाती। जैसे 100 लीटर दूध में एक बूंद नींबू की दूध को फाड़ देती है, इसी तरह राहु का साथ शुभ ग्रह को खराब कर देता है और राहु की दिशा दक्षिण पश्चिम मानी गई है। राहु क्या समस्या पैदा करता है यह जानने से पहले ये जानते हैं कि राहु खुद क्या है। समुद्र मंथन में अमृत निकलने के बाद जब भगवान विष्णु सभी देवताओं को अमृत देकर अमर बना रहे थे, उसी समय स्वरभानु नाम का राक्षस चुपके से देवताओं की पंक्ति में आकर बैठ गया। स्वरभानु के पास खुद को छिपा लेने की शक्ति थी और दूसरे रूप धरने की भी। भगवान विष्णु ने कतार में बैठे स्वरभानु के मुख में अमृत की बूंद गिराई ही थी कि वहां मौजूद सूर्यदेव और चंद्रदेव ने स्वरभानु को पहचान लिया और भगवान विष्णु से इसकी शिकायत की। जैसे ही भगवान विष्णु को पता चला कि एक राक्षस धोखे से अमृत का पान कर रहा है, उन्होंने सुदर्शन चक्र लेकर स्वरभानु का सिर धड़ से अलग कर दिया, लेकिन तब तक अमृत अपना काम कर चुका था। अब स्वरभानु दो भागों में जीवित था। सिर भाग को राहु कहा गया और पूंछ भाग को केतु। कथा के अनुसार राहु केवल सिर वाला भाग है। राहु गुप्त रहता है, राहु गूढ़ है, छिपा हुआ है, अपना भेष बदल सकता है। जो ढका हुआ है वह सब राहु के अधीन है। राहु की दशा अथवा अंतर्दशा में जातक की मति ही भ्रष्ट हो जाती है, क्योंकि राहु का स्वभाव गूढ़ है तो यह समस्याएं भी गूढ़ देता है। जातक परेशानी में होता है, लेकिन यह परेशानी ज्यादातर मानसिक रूप से होती है। राहु के दौर में ज्यादातर बीमारियां पेट और सिर से संबंधित होती हैं। बीमारियों का कारण भी स्पष्ट नहीं हो पाता। टेस्ट करवाया जाता है तो रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल आती है। बार-बार डॉक्टर के पास जाते हैं तो राहु के मरीज को आखिर डॉक्टर मानसिक शांति की दवाएं देते हैं। व्यक्ति की नींद प्रभावित होती है। सोने के बावजूद उसे लगता है कि आसपास के वातावरण के प्रति वह सजग है। रात को देरी से सोता है और सुबह उठने पर हैंगओवर जैसी स्थिति रहती है। स्वप्न का कारक भी राहु है। भयभीत करने वाले स्वप्न आना या चौंक कर उठ जाना भी राहु के बुरे प्रभाव के लक्षण माने गए हैं।
राहु खराब हो तो याददाश्त कम होने लगती है, व्यक्ति के अंदर बुरी आदतें आने लगती हैं, धर्म के रास्ते को छोड़कर गलत रास्ते पर चलने को विवश हो जाता है, गुस्से पर कंट्रोल नहीं होगा, बात बात पर आपा खो देना, बेवजह गाली गलौच या अश्लील भाषा का प्रयोग करने की आदत पड़ जाना, शत्रुओं में वृद्धि हो सकती है, आसमान के सपने देखना और सही प्रयास ना करना, अच्छी सलाह व अच्छे मित्रों की जगह चालबाजों की संगति और बात मानना, गंदे शो देखना, गलत स्त्री या पुरुषों की संगति होना, बेकार की चैटिंग करना और दिमाग खराब करते रहना, शरीर के अंदर अति कामुकता के विचार आना, नशे की आदत, ड्रग्स लेने की आदत डल जाना, लापरवाह और गैर जिम्मेवार हो जाना, सड़क पर गाड़ी आदि चलाते वक्त फालतू पौरुष दिखाना या कलाबाजी दिखाने के चक्कर में शरीर तोड़ लेना। राहु के दुष्प्रभाव में इंसान दूसरों को परेशान करने के लिए षड्यंत्र रचता है। दो लोगों को आपस में लड़ाकर दूर बैठकर तमाशा देखना, लोगों की क्लिप बनाकर लूटने की क्रिया करना, दूसरों का जीवन बिना किसी हथियार के खराब करना। ऐसा व्यक्ति मक्कार, नीच, चालबाज, जालिम, बेईमान या धोखेबाज होगा। हजार प्रयास के बाद भी असफलता और परेशानियां ही मिलती हैं। भाग्य पक्ष भी कमजोर हो जाता है। ऐसे लोगों को सफलता हासिल करने के लिए कठोर मेहनत करनी पड़ती है। रिश्ते खराब होना, घर में अपनों के साथ ही विवाद हो सकता है, गलत फहमी और आपसी तालमेल ना होना, पत्नी के साथ झगड़ा, वैवाहिक जीवन खराब होना या विवाह के मामले में धोखा, ससुर, साले या साली से झगड़ा होना, दिमाग खराब होना, सोचने की ताकत कम होना, व्यक्ति को अपमानित होना पड़ सकता है, पुलिस केस, कोर्ट कचहरी की समस्याएं होना, मानसिक तनाव बढ़ेगा, जीवन में बाधाएं पैदा होंगी, आर्थिक नुकसान होना। ऐसे व्यक्ति के अंदर डर की भावना बैठ जाती है। ऐसे लोग काफ़ी छोटी-छोटी बातों से डरने लगते हैं। इससे उनका आत्मविश्वास भी काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। इन लोगों को अकेले रहने में भी डर लगता है, नकारात्मक विचार आते हैं, कहीं कुछ गलत ना हो जाए। काला जादू, तंत्र टोना आदि राहु अपने प्रभाव में करवाता है। अचानक घटनाओं के घटने के योग राहु के कारण ही होते हैं, चाहे जीवन में अचानक कुछ अच्छा हो या बुरा। राहु ऐसे प्रेम संबंधों के पनपने के लिए उत्तरदायी है जिसमें दो व्यक्ति समाज से नजरें बचाकर एक दूसरे से मिलते हैं। राहु रहस्य का कारक ग्रह है। तमाम रहस्य की परतें राहु की ही then है। राहु झूठ का वह रूप है जो झूठ होते हुए भी सच जैसा प्रतीत होता है।
राहु व्यक्ति को झूठ बोलना सिखाता है, बातें छिपाना, बातें बदलना, किसी के विश्वास को सफलतापूर्वक जीतने की कला राहु के अलावा कोई नहीं दे सकता। कई बार प्रेम मामले में धोखा होने की संभावना होती है। राहु जातक को राजनीति की ओर खींचता है, लेकिन बदनामी का कारण भी यही होता है। राहु हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं, क्योंकि वो विष है। जिन लोगों पर राहु की दशा चल रही है उनको इन रोगों के प्रति अलर्ट रहना होगा। पेट संबंधी रोग और दिमागी रोग के अलावा गंदगी से उत्पन्न रोग, सिर में चोट लग सकती है, मुंह के रोग, बाल झड़ना, यूरिन इन्फेक्शन होने की आशंका भी बढ़ जाती है। हाथ के नाखून अपने आप टूटने लगते हैं। अचानक दुर्घटना करवाने की मुख्य भूमिका राहु ही निभाता है। कोई बड़ी बीमारी के कारण मृत्यु हो सकती है। व्यक्ति को पागल खाने, जेल खाने या दवा खाने जाने की नौबत आ सकती है। जीवन में तमाम तरह की परेशानियां आती हैं और जीवन कष्ट में होता है। कहा जाता है कि इसके अशुभ फल मिलने से व्यक्ति राजा से रंक बन जाता है, वहीं शुभ प्रभाव व्यक्ति को रंग से राजा बना देता है। जैसे अचानक लॉटरी निकल जाना, जुए में जीत जाना या मकान खोदने पर गड़ा धन निकलना, मतलब अचानक बहुत सा पैसा आ जाना, राजनीति में अचानक ऊंचे पद पर पहुंच जाना या सट्टा बाजार में करोड़ों कमाए। जो इंसान के पास चाय पीने के रुपए नहीं रहते, वो राहु के समय परिवर्तन के साथ करोड़ों की संपत्ति का मालिक बन जाता है। वो विदेश की यात्राएं करता है, बहुत सम्मान प्राप्त करता है। व्यक्ति बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद भी नहीं थकता। कल्पना शक्ति तेज होगी, रहस्यमय या धार्मिक बातों में रुचि लेगा। राहु के अच्छा होने से व्यक्ति में श्रेष्ठ साहित्यकार, दार्शनिक, वैज्ञानिक या फिर रहस्यमय विद्याओं के गुणों का विकास होता है। इसके अच्छा होने से राज योग भी फलित हो सकता है। आमतौर पर पुलिस या प्रशासन में इसके लोग ज्यादा होंगे, पर राहु के अच्छा होने पर व्यक्ति को कभी अहंकार में नहीं आना चाहिए। अपने गुरु या धर्म का कभी अपमान ना करें, किसी के साथ कड़वे वचन ना बोलें, तामसिक भोजन ना करें, झूठ बोलना, धोखा, ब्याज का धंधा आदि करने से दूर रहें, शराब पीना और पराई स्त्री से संबंध ना रखें, नहीं तो आसमान से सीधा जमीन पर आ सकते हैं। अब मैं आपको राहु दोष से मुक्ति के लिए कुछ उपाय बताती हूँ। पहला है, चंदन की सुगंध का नियमित प्रयोग करें, क्योंकि राहु सर्प है और चंदन के ऊपर सर्प के विष का प्रभाव नहीं पड़ता।
नहाने के जल में शुद्ध चंदन का इत्र डालकर स्नान कर सकते हैं या चंदन की सोप या पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हर रोज घर में चंदन की धूप जलाएं, माथे पर चंदन का तिलक लगाएं। घर में चंदन की खुशबू वाले रूम फ्रेशनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला है, अपने पास पर्स में हमेशा मोर पंख रखें या फिर बेडरूम या फिर ऐसी जगह जहां आते जाते आपकी दृष्टि उस पर जाए। चांदी का चकोर टुकड़ा भी अपने पास रखना शुभ होता है। राहु ससुराल पक्ष का कारक है। ससुराल से बिगाड़ नहीं चलना चाहिए। अपने ससुर, साले या सालियों से बना के रखें। घर में कूड़ा कबाड़ ना इकट्ठा होने दें। दक्षिण पश्चिम दिशा को बिल्कुल साफ रखें। घर में टॉयलेट और सीढ़ियां जैसे कुछ ऐसे स्थान होते हैं जहां राहु का प्रभाव होता है। इन स्थानों पर अगर गंदगी होती है तो राहु नाराज होते हैं। घर का टॉयलेट यदि टूटा फूटा, बदरंग, खराब हो तो इससे राहु का नकारात्मक प्रभाव घर पर पड़ता है, जिसके कारण घर में रोग, दोष, दुख और शोक का जन्म होता है। इसलिए राहु के प्रभाव से बचने के लिए शौचालय को हमेशा साफ और स्वच्छ रखना चाहिए। शौचालय कभी भी ईशान कोण में नहीं बनाना चाहिए। राहु के दोष से बचने के लिए टॉयलेट के किसी कोने में कर्पूर का टुकड़ा एक कांच के कटोरे में रख दें। राहु का दूसरा स्थान है सीढ़ियां। सीढ़ियां यदि टूटी फूटी या गंदगी युक्त हों तो जीवन में उथल पुथल मचा देते हैं। इससे शत्रु सक्रिय हो जाते हैं और व्यक्ति कर्ज में डूब जाता है। इन्हें हमेशा साफ सुथरा रखें। राहु को भोलेनाथ का भक्त माना जाता है, इसलिए राहु के दुष्प्रभावों से बचने के लिए भगवान शिव की नियमित पूजा करें। गंगा जल मिला जल शिवलिंग पर चढ़ाएं, शमी पत्र अर्पित करें। संभव हो तो सोमवार का व्रत रखें। भगवान को खीर, दूध से बनी चीजों का भोग लगाएं। पंचाक्षरी मंत्र या महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। शिव पुराण या शिव चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल ना करें। सात्विक भोजन लें। भोजन हमेशा पूर्व दिशा की ओर मुख करके करें। संभव हो तो भोजन कक्ष में ही भोजन करें। हाथ पैर के नाखून काट के रखें। खाने से पहले हाथ धोएं। पीने के पानी को फिल्टर या उबाल के पिएं। बासी खाना नहीं खाएं। भोजन में दूध, दूध से बनी चीजें जरूर ग्रहण करें। गुटखा या तंबाकू आदि का सेवन करते हैं तो तुरंत बंद कर दें, क्योंकि राहु कैंसर का भी कारक होता है। भैरव मंदिर में रविवार को तेल का दीपक जलाएं, प्रसाद चढ़ाएं।
हर मंगलवार को हनुमान जी की पूजा करें, हो सके तो उनके मंदिर जाएं, हनुमान चालीसा का पाठ करें। किसी को भी कड़वे वचन ना बोलें। सरस्वती माता की पूजा करने से बुद्धि दिमाग ठीक होता है, क्योंकि राहु बुद्धि को खराब करता है। माँ दुर्गा की उपासना भी कर सकते हैं। दुर्गा सप्तशती या नवार्ण मंत्र ओम ऐंग ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे मंत्र का जाप प्रतिदिन 108 बार करें। नवार्ण मंत्र माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी और माँ काली के बीज मंत्र का संग्रह है। इसमें नौ ग्रहों को नियंत्रित करने की शक्ति है। शनिवार का व्रत करना भी अच्छा रहता है। शनिवार को पीपल के पेड़ में जल चढ़ाएं। राहु की शांति के लिए लोहा, नीला वस्त्र, कंबल, तिल, सरसों का तेल, कोयला, इलेक्ट्रॉनिक का सामान, नारियल और मूली का दान शाम के समय करना चाहिए। राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए कुष्ठ आश्रम में दान करना बहुत अच्छा रहता है। सफाई कर्मियों को लाल अनाज देने से भी राहु की शांति होती है। सात प्रकार के अनाज का दान कर सकते हैं या कभी-कभी सफाई कर्मचारी को भी चाय के लिए पैसे देते रहें। काले कुत्ते या कोए को मीठी रोटी खिलाएं। कष्ट से पीड़ित व्यक्ति की सहायता करें। गरीब व्यक्ति की कन्या की शादी करवाएं। लवारिस शव के दाह संस्कार के लिए शमशान में लकड़ियां दान करें। पक्षियों को दाना डालें। रोजाना कबूतरों को बाजरे में काले तिल मिलाकर खिलाना चाहिए। गिलहरी को दाना डालें। ब्राह्मण को भोजन करवाएं। अमावस्या के दिन दोपहर के समय निर्धनों को एक समय भोजन करवाएं। दान देने से राहु का अशुभ प्रभाव कम होता है, जिससे घर में सुख शांति का वास होता है, साथ ही वंश वृद्धि भी होती है। नारियल को बहते जल में बहा देने से राहु शांत होता है। राहु की वजह से होने वाली बीमारियों और बाधाओं से बचने के लिए अपने घर के पूजा स्थल पर राहु यंत्र की स्थापना करें और रोज विधि विधान से इसकी पूजा करें। रोज शाम को राहु के मंत्र ओम रांग राहवे नमः मंत्र का जाप 108 बार रुद्राक्ष की माला से करें। राहु की दशा को शांत करने के लिए सोते समय अपने सिरहाने जौ रखें और सुबह इनका दान कर दें। अपने घर के नैऋत्य कोण में पीले रंग के फूल अवश्य लगाएं। सफेद चंदन की माला धारण कर सकते हैं, तुलसी की माला भी धारण की जा सकती है। राहु विष का कारक होता है, इसलिए जंगल या फिर झाड़ी में नहीं जाना चाहिए। कीड़े मकोड़े और मच्छरों आदि से बचाव करना चाहिए। आप अपने आप को हमेशा साफ सुथरा रखें। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।